अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu shayri के अंतर्गत masnavi को पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं कि आखिर masnavi किसे कहते हैं और masnavi से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों के एग्जाम में, उन सभी टॉपिक पर डिस्कस होगा एकदम डीपली। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा ताकि आप लोग अपने एग्जाम में एक भी क्वेश्चन छोड़ कर ना आए। ठीक है, चलिए so now without any delay let's go to start. Masnavi किसे कहते हैं समझते हैं सबसे पहले इसको। masnavi जो है ना, ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। masnavi ये urdu shayri की एक कैटेगरी है, सिन्फ है, याद रखिएगा। masnavi जो है ना, ये अरबी भाषा का लफ्ज़ मुसन्ना से बना हुआ है। ठीक है, masnavi अरबी भाषा का एक लफ्ज़ है मुसन्ना, मुसन्ना से बना हुआ है और मुसन्ना का मानी होता है दो दो किया हुआ। तो बात आती है कि ठीक है, हमें तो पता चल गया कि हम मुसन्ना अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिससे masnavi बना हुआ है, जिसका मतलब होता है दो दो किया हुआ, लेकिन आखिर masnavi कहते किसे हैं? तो समझिए, यहाँ पर मैं डिफिनेशन भी लिख दी हूँ। masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे आपस में हम काफ़िया हों और हर दूसरे शेर में काफ़िया बदल जाए, उसी को तो कहते हैं हम लोग masnavi. अभी आप लोगों को कुछ काज समझ में आया होगा और कुछ काज दिमाग से बाहर गया होगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग इसको एकदम विस्तार से समझते हैं। masnavi kya hai? Masnavi उस नज़्म को कहते हैं, यानी कि masnavi नज़्म की कविता की तरह, शेर व शायरी की तरह ही लिखी जाती है। लेकिन ज़रूरी क्या है masnavi में? masnavi में ज़रूरी है कि उसका हर शेर का दो दो मिसरा आपस में हम काफ़िया होना चाहिए। masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे, आप लोग जानते हैं एक शेर में दो मिसरे होते हैं, जैसा कि देख सकते हैं ये पहला शेर है और इसमें दो मिसरे दिखाई दे रहे हैं। ये पहला शेर है और इसमें ये पहला मिसरा और ये दूसरा मिसरा, दो मिसरे दिख रहे हैं ना। उसी तरह ये दूस-, दूसरा शेर है, देखिए ये पहला शेर हो गया, ठीक है, इसमें दो मिसरे, ये पहला मिसरा और ये दूसरा मिसरा। ये दूसरा शेर हो गया, दूसरे शेर का ये पहला मिसरा और ये दूसरा मिसरा, ठीक है। उसी तरह ये तीसरा शेर हो गया, इसका ये पहला मिसरा और दूसरा मिसरा। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे, यानी कि हर शेर के दो दो मिसरे आपस में हम काफिया हो, हम काफिया हो। काफिया किसे कहते हैं, रदीफ़ किसे कहते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ और बता चुकी हूँ। लेकिन एक बार यहाँ पर मैं आप लोगों को समझा देती हूँ काफिया का मतलब क्या होता है। ज़रा इस, ये भी एक masnavi ही है, ज़रा इसको पढ़कर आप लोग गौर कीजिए। मैं पढ़ती हूँ और आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, दास्तान गरीब लिखता हूँ। तो एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, लास्ट में लिखता हूँ और दास्तान गरीब लिखता हूँ, लास्ट में लिखता हूँ।
पहले शेर के दोनों मिसरे में क्या है, काफिया है। लिखता हूँ लिखता हूँ, इसी दोनों मिसरे के लास्ट में क्या आ रहा है, लिखता हूँ लिखता हूँ, इसी को तो कहते हैं काफिया, इसी को कहते हैं काफिया। यानी कि लास्ट वाला लफ्ज़ जो है ना वो बिल्कुल सेम होना चाहिए, प्रोनाउंसिएशन भी और लफ्ज़ भी सेम होना चाहिए। तो पहला शेर जो है उसका दोनों मिसरे में लास्ट में क्या आ रहा है, लिखता हूँ लिखता हूँ, इसको कहते हैं काफिया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दोनों मिसरे में क्या काफिया है, तो बिल्कुल है। यानी कि पहला शेर जो है ना, पहला शेर का दोनों मिसरा एक दूसरे के क्या है, हम काफिया है, यानी कि दोनों मिसरे के लास्ट में एक ही जैसा लफ्ज़ यूज़ किया गया है। ठीक है, और आगे क्या बोला जा रहा है, तो ये बात समझ में आ गई। masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे आपस में हम काफिया हों। ठीक है, देखिए पहले शेर के दोनों मिसरे एक दूसरे के हम काफिया है। उसी तरह दूसरा शेर देखिए, ताज़ा इस तरह की हिकायत है सुनने वालों को जिससे हैरत है। लास्ट में हैर हिकायत है और इसमें हैरत है, लास्ट में है और है, यानी कि दूसरे शेर के दोनों मिसरे में भी क्या है, है है, यानी कि दोनों मिसरे में क्या है, हम काफिया है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि दूसरे शेर के दोनों मिसरे एक दूसरे के हम काफिया है, क्योंकि दोनों मिसरे के लास्ट में एक ही जैसा लफ्ज़ आ रहा है, है और है। ठीक है, उसी तरह तीसरा शेर आप लोग देख सकते हैं। तीसरे शेर को पढ़िए, जिस मोहल्ले में था हमारा घर, जिस मोहल्ला में था हमारा घर, वहीं रहता था एक सौदागर। लास्ट में घर और घर, मतलब हमारा घर और सौदागर, लास्ट में घर घर, एक जैसा प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ निकल रहा है ना। तो आप यूँ कह सकते हैं कि दोनों के दोनों मिसरे के लास्ट में क्या है, काफिया है। एक जैसा प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ होना चाहिए या फिर एक जैसा लफ्ज़ होना चाहिए, उसको हम लोग कहते हैं काफिया। तो देखिए तीसरे शेर के दोनों मिसरे के लास्ट में क्या हम काफिया है, तो बेशक दिखाई तो दे ही रहा है, घर और घर, हमारा घर और घर, यानी कि घर और सौदागर, लास्ट में घर घर एक जैसा प्रोनाउंसिएशन देखने को मिल रहा है, यानी कि तीसरे शेर के दोनों मिसरे भी क्या है, एक दूसरे के हम काफिया हैं, एक जैसा प्रोनाउंसिएशन हो रहा है दोनों की दोनों मिसरे के लास्ट में। ठीक है, तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे आपस में क्या हो, हम काफिया हो। हर शेर के दो दो मिसरे, हर शेर के दो दो मिसरे, क्योंकि मुसन्ना अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ मुसन्ना से बना है masnavi, और मुसन्ना का मतलब क्या होता है, दो दो किया हुआ, यानी कि masnavi के masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे, दो दो किया होता है मुसन्ना का मतलब, यानी कि हर शेर के दो दो मिसरे क्या हो, एक दूसरे के हम काफिया हो। और ध्यान रहे आगे क्या बोला जा रहा है, हर दूसरे शेर में काफिया बदल जाए। देखिए पहले शेर का काफिया अलग है, लिखता हूँ लिखता हूँ, इसका अलग काफिया है। उसी तरह दूसरा शेर देखिए, इसका अलग काफिया है, लास्ट में है और है है, मतलब इसका काफिया अलग, पहले शेर के दोनों मिसरे में काफिया क्या है, लिखता हूँ लिखता हूँ, ठीक है, इसका काफिया अलग है। उसी तरह दूसरा शेर देखिए, दूसरे शेर के दोनों मिसरे में काफिया कौन सा है, है और है, ठीक है, यानी कि इसका काफिया अलग है। अगर दूसरे शेर के दोनों मिसरे में लिखता हूँ लिखता हूँ रहता तब एक दोनों शेर का एक ही जैसा काफिया समझा जाता है ना, लेकिन दूसरे शेर के दोनों मिसरे में लिखता हूँ नहीं है बल्कि अलग काफिया है, है और है। उसी तरह तीसरे शेर के दोनों मिसरे में अलग काफिया है, घर और घर, ठीक है, यानी कि वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि हर दूसरे शेर में काफिया क्या हो जाए, बदल जाए। पहले शेर का काफिया अलग, दूसरे शेर का काफिया अलग, तीसरे शेर का काफिया अलग। इसी तरह पूरा अगर आप लोग masnavi पढ़ते तो पूरे masnavi के हर शेर में अलग अलग काफिया देखने को मिलता। तो ये मैं पूरा masnavi नहीं लिखी हूँ, बस masnavi का तीन लाइन उठाकर लिख दी हूँ। और वैसे भी ये जो masnavi है, इस masnavi का नाम है zahre ishq. जो masnavi है इस masnavi का क्या नाम है, zahre ishq. और मैं पूरा masnavi नहीं लिखी हूँ, ये आप लोगों को टेंथ क्लास में पढ़ना है और मैं आप लोगों को ऑलरेडी पूरा masnavi वहाँ पर पढ़ाई हूँ। तो अगर आप लोग इस पूरे masnavi को पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के तौर पर, मिसाल के तौर पर ली थी समझाने के लिए, ठीक है। तो ये zahre ishq masnavi है जिसके राइटर हैं शौक़ लखनवी। तो I hope आप लोगों को masnavi में एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगी, समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से रिपीट कर देना चाहती हूँ आप लोगों के माइंड में, ताकि हमेशा के लिए ये चीज़ बैठ जाए। देखिए, masnavi उस नज़्म को कहते हैं जिसमें हर शेर के दो दो मिसरे आपस में हम काफिया हों और हर दूसरे शेर में काफिया क्या हो जाए, बदल जाए, चेंज हो जाए, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और डिटेल्स समझ लेते हैं masnavi के बारे में, क्योंकि आप लोग एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। चलिए masnavi के बारे में आगे समझते हैं। masnavi जो है ना, सिन्फ़ masnavi की इब्तिदा, यानी कि masnavi लिखने की शुरुआत जो है वो ईरान से हुई थी, याद रखिएगा। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, बाकी असनाफ़ अदब की तरह masnavi भी जो है वो फ़ारसी से उर्दू में आई, यानी कि फ़ारसी में masnavi लिखी जाती थी, फिर फ़ारसी से उर्दू में आई, ठीक है। तो हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे कि masnavi किस ज़ुबान से उर्दू में आई, तो फ़ारसी से उर्दू में आई थी, ठीक है। और ये masnavi लिखने की शुरुआत जो है ना ईरान से हुई थी, ठीक है। उर्दू में masnavi की इब्तिदा, masnavi लिखने की शुरुआत तो ईरान से हो गई, ठीक है, लेकिन उर्दू में, उर्दू भाषा में masnavi लिखने की शुरुआत कहाँ से हुई, तो दक्कन से। हम लोग का भारत जो है ना, भारत के दक्षिण से, दक्षिण से masnavi लिखने की शुरुआत हुई, ठीक है। उर्दू की पहली masnavi कौन सी है, तो याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछ दिया है, बहुत बार पूछा है आप लोगों के एग्जाम में, ये समझिए कि फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। उर्दू की पहली masnavi Karam Rao padam Rao है, जिसके लिखने वाले हैं निज़ामी बैदरी। याद रखना है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और हो सकता है कि आप लोगों के एग्जाम में पूछ दे।
तो क्वेश्चन अगर पूछेगा कि उर्दू की पहली masnavi कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा कदम राव पदम राव। राइटर पूछेगा तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे निज़ामी बैदरी, धीरे से टिक कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुतुब मुश्तरी, ये जो है ना ये बहुत ही फेमस masnavi है जिसके राइटर हैं मुल्ला वजही। जब कुतुब शाही दौर चला, कुली कुतुब शाह थे, उनका ज़माना चल रहा था, तो उस वक्त मुल्ला वजही जो है ना सोलह सौ नौ सोलह सौ नौ ईस्वी में ये कुतुब मुश्तरी नाम का masnavi लिखे थे कुली कुतुब शाह के ऊपर ही, आप यूँ कह सकते हैं। इसी वजह से तो कुतुब मुश्तरी नाम पड़ गया, ठीक है। इसमें कुतुब जो है ना हीरो रहता है और मुश्तरी हीरोइन रहती है, ठीक है। और आप यूँ कह सकते हैं कि कुतुब और मुश्तरी की लव स्टोरी जो है ना उस masnavi में दर्शाई गई है, मतलब दिखाई गई है, लोगों को बताई गई है, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, masnavi में ना कहानी, क्योंकि जैसा कि मैं आप लोगों को बताई masnavi नज़्म यानी कि शेर और शायरी के अंदाज में ही लिखी जाती है, तो masnavi में क्या बयान किया जाता है, क्या मतलब लिखा जाता है masnavi में, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। जिस तरह आप लोग कहानी पढ़ते हैं, दास्तान पढ़ते हैं, दास्तान मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, बहुत ही लंबी कहानी दास्तान कहलाती है। आप लोग सुने होंगे, बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो तो अपना दास्तान ही सुनाने लगा, यानी कि दास्तान का मतलब क्या, बहुत ही लंबी कहानी, ठीक है। तो जिस तरह आप लोग कहानी सुनते होंगे, दास्तान सुनते होंगे, बहुत लंबी लंबी कहानी, बस वही फंडा जो है ना masnavi में ला दिया जाता है। masnavi में भी दास्तान और कहानी ही बताई जाती है, बस शेर और शायरी के अंदाज में लिखकर बता दी जाती है। ऐसे नॉर्मली आप लोग कहानी पढ़ते होंगे जो कि आम बोलचाल की भाषा में लिखा गया रहता है, ठीक है। दास्तान पढ़ते होंगे जो कि आम बोलचाल जिस तरह हम लोग बातचीत करते हैं उस तरह से लिखा गया रहता है, लेकिन masnavi में उसी दास्तान को, उसी कहानी को शेर व शायरी के अंदाज में लिख दिया जाता है, तो उसको कहते हैं क्या, masnavi, ठीक है। बस ये चीज़ रहना चाहिए कि masnavi के हर शेर के दो दो मिसरे में क्या हो, काफिया हो, यानी कि दो दो मिसरा क्या हो आपस में हम काफिया हो, लेकिन बयान की, की क्या की जाती है तो कहानी ही। इसीलिए masnavi को क्या कहते हैं, मंजूम दास्तान, क्योंकि masnavi में कहानी या फिर दास्तान को ही शायरी के अंदाज में लिखी जाती है, तो इसीलिए masnavi को एक और नाम दिया जाता है मंजूम दास्तान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा, अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं कि हाँ हमें समझ में आ रहा है। प्लस कोई भी डाउट हो तो कमेंट में लिखकर पूछ सकते हो, सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। समझ में आ रहा है जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझा रही हूं तो साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और शेयर कर दे चारों तरफ जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोग इस टॉपिक को समझ सके, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है और आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। शुमाली हिंद की पहली masnavi, याद रखिएगा शुमाली हिंद, आप लोग जानते हैं मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब।
तो शुमाल का मतलब क्या? शुमाल का मतलब होता है उत्तर, ठीक है, यानी कि उत्तर हिंद, उत्तरी हिंदुस्तान आप यूँ कह सकते हैं, उत्तरी भारत की पहली masnavi, यानी कि उत्तर भारत में लिखी जाने वाली पहली masnavi मतलब माना जाता है कि बकेट कहानी है, जिसके राइटर अफजल झंझानवी हैं, ठीक है, झंझानवी, ठीक है, ये मतलब माना जाता है, मतलब यूँ प्रूफ नहीं हुआ है लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि शुमाली हिंद की पहली masnavi कौन सी है, तो बकेट कहानी है जो कि अफजल झंझानवी ने लिखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। sehrulbyan, ये भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, मतलब masnavi काफ़ी फेमस, जो भी फेमस है ना वही मैं लिखी हूँ masnavi, जो कि आप लोग एग्जाम में पूछने के चांसेस हैं। तो देखिए sehrulbyan का भी पूछ सकता है कि sehrulbyan masnavi के राइटर कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा मीर हसन, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे धीरे से टिक कर देना है। उसके बाद से एक gulzare nasim जो है ना, ये भी masnavi काफ़ी फेमस है और इसको शायद मैं आप लोगों को पढ़ाई भी हूँ, जी हाँ पढ़ाई हूँ, मुझे याद आ गया, टेंथ क्लास में पढ़ाई हूँ gulzare nasim, और zahre ishq भी तो पढ़ाई हूँ ना। तो अगर आप लोग इस masnavi को पढ़ना चाहते हैं, इस masnavi में शेर व शायरी के अंदाज़ में क्या कहानी बताई गई है, क्या दास्तान है, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। gulzare nasim पढ़ाई हूँ और zahre ishq, ये दोनों masnavi पढ़ा चुकी हूँ। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि gulzare nasim जो है ना, इस masnavi के जो राइटर हैं, masnavi निगार आप यूँ कह सकते हैं, masnavi को लिखने वाला लेखक जो होता है ना वो masnavi निगार कहलाता है। देखिए अफसाना यानी कि कहानी, और अफसाना को लिखने वाला अफसाना निगार। उसी तरह दास्तान, दास्तान को, दास्तान आप लोग जानते हैं, लंबी कहानी को दास्तान कहते हैं, और दास्तान लिखने वाला जो लेखक होता है उसको दास्तान निगार कहते हैं। खाका, खाका को लिखने वाला खाका निगार, मजमून, मजमून को लिखने वाला मजमून निगार। उसी तरह ये masnavi है ना, तो masnavi को लिखने वाला क्या कहलाएगा, लेखक masnavi निगार कहलाएगा। तो उसी तरह gulzare nasim जो है ना, इस masnavi के masnavi निगार जो है ना लेखक, वो है दया शंकर नसीम। चलिए यहीं पर हो जाता है आप लोग का टॉपिक का दी एंड, और I hope आप लोगों को हर एक पॉइंट ध्यान से एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं, और वीडियो को अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा इफर्ट करती हूँ, इतना ज़्यादा मेहनत करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों के लिए, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, एक भी फ़ी नहीं लिया जाता है, आप लोग जानते हैं, अगर आप लोग स्टार्टिंग से ही इस Gyapan academy के प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं तो ठीक है। तो आप लोग वीडियो को एक छोटी सी रिक्वेस्ट में इन सभी एफर्ट के बदले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके दूसरों तक वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने छोटे बड़े भाई बहन कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दें, हो सके तो स्टेटस लगा दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, क्योंकि आप लोगों को पता होगा उर्दू के ज़बरदस्त कॉन्टेंट मैं लेकर आती ही रहती हूँ। तो वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है। अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर कर रख लीजिए, ताकि नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे जब भी वीडियो अपलोड हो। ठीक है, चलिए अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे urdu grammar के अगले टॉपिक के साथ, जो भी urdu grammar का अगला टॉपिक हो। urdu grammar के अंतर्गत urdu shayri हम लोग पढ़ रहे हैं। आज के इस वीडियो में भी हम लोग urdu shayri की एक कैटेगरी पढ़े थे, मतलब एक टॉपिक पढ़े थे। उसी तरह जितने भी टॉपिक है जो आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो टॉपिक एक एक करके मैं आप लोग को पढ़ा दूंगी, ताकि आप लोग के एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।